यूं जमीन पर बैठकर क्यों आसमान देखता है, पंखों को खोल जमाना सिर्फ उड़ान देखता है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को उड़ना होगा, आप सभी को अपना लक्ष्य पाना होगा। Hello friends, welcome to crazy GK trick. Daily current affair session में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज है 14 जनवरी 2022 और आज से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स होने वाली है उसे हम डिस्कस करेंगे पूरे जोश के साथ, पूरे होश के साथ। दोस्तों आज के दिन का आगाज करते हैं कर हर मैदान फतेह। देखिए फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर है ये भारत के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिए। लास्ट में मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में इसरो के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, इनका क्या नाम है? तो देखिए फ्रेंड्स, इनका नाम है एस सोमनाथ। दोस्तों केंद्र सरकार ने इन्हें 12 जनवरी को भारतीय अंतरिक्ष और अनुसंधान संगठन इसरो का अगला प्रमुख नियुक्त किया है। दोस्तों बात करें एस सोमनाथ की तो प्रेजेंटली ये विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं। दोस्तों ये किनकी जगह लेंगे? तो के सिवन की जगह लेंगे। दोस्तों इसरो की बात आ रही है तो इसरो का मुख्यालय कहां पर है? बेंगलुरु में है और इसकी स्थापना 1969 में हुई थी। भारत में सैटेलाइट के डेवलपमेंट में कार्य करती है, भारत के स्पेस डेवलपमेंट में यह कार्य करती है। देखिए के सिवन का कार्यकाल 14 जनवरी 2022 को समाप्त होने जा रहा है। अब इनकी जगह एस सोमनाथ लेंगे। दोस्तों मैं आपको एस सोमनाथ के बारे में और भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देने वाला हूं। देखिए इनका जन्म कहां पे हुआ है? तो इनका जन्म केरला में हुआ है। कब हुआ है? जुलाई 1963 में। इन्होंने अपने करियर के शुरुआती दौर में पीएसएलवी, पीएसएलवी का फुल फॉर्म होता है पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल। देखिए फ्रेंड्स, जो सैटेलाइट होता है उसे गुरुत्वाकर्षण के विरुद्ध धरती के बाहर भेजने के लिए हमें लॉन्च व्हीकल चाहिए होता है, इसी को हम लॉन्चिंग व्हीकल कहते हैं। यदि हम सैटेलाइट को पोलर ऑर्बिट में, ध्रुवीय कक्षा में डालते हैं तो इसे हम पीएसएलवी कहते हैं। देखिए फ्रेंड्स, एस सोमनाथ जो थे वो एकीकरण के टीम लीडर थे। वर्तमान मैंने आपको बताया कि केरल के तिरुवनंतपुरम में विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के निदेशक हैं। इन्होंने 2010 से लेकर 2014 तक जीएसएलवी एमके थ्री प्रोजेक्ट के डायरेक्टर के रूप में भी कार्य किया था। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इसरो की बात आ रही है। मैं आपको इसरो से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को शेयर करने वाला हूं। सबसे पहले फुल फॉर्म को सुनिएगा। Indian space research organisation ISRO का फुल फॉर्म है। देखिए फ्रेंड्स, आपसे पूछा जा सकता है कि इसरो के पितामह कौन है, who is known as the father of ISRO, तो ये है डॉक्टर विक्रम साराभाई।
देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, भारत का नेशनल स्पेस इंस्टीट्यूट, इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। दोस्तों, इसरो का मेन फंक्शन क्या है? तो इसरो का मेन फंक्शन है भारत के लिए अंतरिक्ष संबंधी तकनीक उपलब्ध करवाना। जैसा कि मैंने आपको बताया, इसकी स्थापना 15 अगस्त 1969 को हुई थी। भारत का सबसे पहला सैटेलाइट का नाम क्या था? इसका नाम था आर्यभट्ट। ये 19 अप्रैल 1975 को सोवियत संघ के द्वारा अंतरिक्ष में छोड़ा गया था। दोस्तों, इसरो ने एक महान रिकॉर्ड बनाया था 2017 में। इसरो ने एक ही मिशन में 104 सैटेलाइट को लॉन्च करके वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया था। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने प्रधानमंत्री सुरक्षा चूक की जांच के लिए किसकी अध्यक्षता में एक पैनल का गठन किया है? इनका क्या नाम है? तो देखिए, इनका नाम है इंदु मल्होत्रा। दोस्तों, बात करें इंदु मल्होत्रा की तो ये पूर्व न्यायाधीश रह चुकी हैं। पूर्व न्यायाधीश जस्टिस इंदु मल्होत्रा को क्या बनाया गया फ्रेंड्स? पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा चूक की जांच के लिए इन्हें अध्यक्ष बनाया गया। दोस्तों, आप सभी को पता है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी पंजाब की यात्रा पे गए थे, जिसमें सुरक्षा की बहुत बड़ी चूक देखने को मिली थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने इसी के जांच के लिए पूर्व न्यायाधीश जस्टिस इंदु मल्होत्रा को अध्यक्ष बनाया है जांच समिति का, और इसके लिए इसका गठन किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, इस समिति का वर्क क्या होगा? यह समिति मामले की जांच करेगी और यह तय करेगी कि सुरक्षा उल्लंघन में कौन जिम्मेदार था। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एसपीजी की बात आई है तो मैं आपको एसपीजी से रिलेटेड सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को शेयर करने वाला हूं। तो देखिए, एसपीजी का फुल फॉर्म क्या होता है? Special protection group. अब सवाल उठता है कि एसपीजी का गठन क्यों किया गया था। दोस्तों, 1984 में इंदिरा गांधी जी की हत्या कर दी गई थी। उसके बाद 1985 में एसपीजी का गठन किया गया। प्रधानमंत्री के पद पर रहते हुए इनकी हत्या हुई थी। तो स्पेशली फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री की सुरक्षा के लिए इसका गठन किया गया। केंद्रीय सशस्त्र बलों का कोई भी जवान अपने करियर में केवल एक बार पांच साल के लिए एसपीजी में जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, एसपीजी के पास बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है। तो दोस्तों, एसपीजी के ऊपर बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस, प्रतिबंध लगाए जाते हैं। तो एसपीजी का जवान या फिर अफसर किसी मीडिया हाउस से संपर्क नहीं कर सकता। दोस्तों, अपने कार्यकाल पर कोई किताब लिखने की भी पाबंदी होती है इनके ऊपर। दोस्तों, इन दिनों बात करें तो एसपीजी में 3000 से ज़्यादा जवान और अफसर हैं। दोस्तों, आइए मैं आपको एसपीजी की कुछ फैसिलिटीज, फीचर्स के बारे में बताता हूँ। आप यहाँ पर इमेज में देख पा रहे हैं, ये एसपीजी है जो हथियारों से लैस है, एसपीजी कमांडो। दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए, एक एक चीज़ को देखिएगा। यहाँ पर कम्युनिकेशन डिवाइस है, हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट है, एल्बो पैड है, बुलेट प्रूफ नी पैड है। इनके पास होता है F N five two seven Belgium में बनी handgun, F N two thousand Belgium में बनी असॉल्ट राइफल।
इसके अलावा फ्रेंड्स, कम्युनिकेशन के लिए ईयर प्लग होता है, टेक्निकल काला चश्मा होता है, सूट के भीतर बुलेट प्रूफ वेस्ट होती है जैसा मैंने आपको बताया, F N P ninety Belgium में बनी सब मशीन गन भी होती है और कॉम्बैट शूज होता है। दोस्तों आप सभी ने देखा होगा कि एस पी जी अपने साथ एक बैग लेके चलता है और ये बैग को हम क्या बोलते हैं, बैलिस्टिक शील्ड कहते हैं। दोस्तों कब इसका इस्तेमाल होता है? दोस्तों ये फोल्ड होने वाली बुलेट प्रूफ शील्ड है। गोलीबारी होने पर क्या होता है फ्रेंड्स, एसपीजी प्रधानमंत्री के सामने इसे फैला देते हैं। इसके पीछे रखकर पीएम को सुरक्षित बाहर निकाल दिया जाता है। थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा फ्रेंड्स। हाल ही में केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस राज्य के पहले खेल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किया है? तो देखिए कहां पे इसका उद्घाटन किया है, डिब्रूगढ़। डिब्रूगढ़ कहां पे फ्रेंड्स? असम में इसका उद्घाटन किया गया है। दोस्तों बात करें सर्बानंद सोनोवाल की, तो ये वर्तमान में कौन से मंत्री हैं? तो भारत के वर्तमान ये आयुष मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल। इन्होंने डिब्रूगढ़ जिले के चबुआ में असम के पहले खेल विश्वविद्यालय का निर्माण का उद्घाटन किया है। देखिए इस खेल विश्वविद्यालय का नाम क्या है, किसके नाम पर रखा गया है? तो इसे कहा जाता है श्री श्री अनिरुद्ध देव स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी। दोस्तों यह मोमोरिया सत्रिया समुदाय के महान संत के नाम पर स्थापित किया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे असम की बात आई है तो असम के प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर कौन है आपसे पूछा जा सकता है। तो असम के सीएम हैं हेमंत बिश्वा शर्मा। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको पहला नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं। आज हम स्टेट स्पेशल बिहार के जीके के बारे में जानने वाले हैं। आइए सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स को जानते हैं। सबसे पहले बिहार की लोकेशन को देखिए। देखिए बिहार जो है ऊपर की तरफ देखें तो ये नेपाल देश है, तो बिहार की सीमा नेपाल को स्पर्श करती है। इधर देखिए ये यूपी स्टेट है, ठीक है। देखिए इधर देखिए झारखंड है और इधर है पश्चिम बंगाल, ये वेस्ट बंगाल है। तो तीन स्टेट और एक देश से बिहार की सीमा स्पर्श करती है। याद रखिएगा, प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए इसका गठन कब हुआ है? 22 मार्च 1912 को इसका गठन हुआ है। इसकी कैपिटल पटना है। हाई कोर्ट कहाँ पे है फ्रेंड्स? पटना में है। विधानसभा सदस्य की बात करें तो 243 विधानसभा सदस्य। वर्तमान सीएम कौन है फ्रेंड्स? नीतीश कुमार जी हैं। वर्तमान गवर्नर कौन है आपसे पूछा जा सकता है, तो यह है फागू चौहान। नदियों की बात करें फ्रेंड्स, कौन कौन सी नदियां यहाँ पे प्रवाहित होती हैं? तो देखिए बिहार एक मैदानी क्षेत्र है और आपको यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी नदियां प्रवाहित होने को मिलेंगी। गंगा, गंडक, बागमती, कमला, कोसी, सोन। देखिए बिहार का शोक कहलाती है कोसी, क्योंकि ये बार बार अपना मार्ग बदल देती है। देखिए राजकीय पशु की बात करें तो बैल, गौर है राजकीय पशु। राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो यह है पीपल। देखिए फ्रेंड्स, बिहार स्पेशल जीके में मैं आपको वन्य जीव अभ्यारण्य के बारे में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले बात करेंगे भीम बांध अभ्यारण्य।
दूसरा है राजगीर अभ्यारण्य, तीसरा है वाल्मीकि नगर चंपारण, चौथा है कांवर झील पक्षी अभ्यारण्य और पांचवा है गौतम बुद्ध अभ्यारण्य। यहाँ पे कौन कौन सी जनजातियां ट्राइब्स हैं पूछा जा सकता है, तो खोंड, बथुड़ी, बिरजा, कोरबा, पराहिया, बिरहोर, ये इंपॉर्टेंट ट्राइब्स हैं बिहार में। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया, बिहार की सीमा नेपाल को स्पर्श करती है और तीन राज्यों की सीमा को स्पर्श करता है, झारखंड, पश्चिम बंगाल एंड यूपी। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मकसद है आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट उपलब्ध कराना। दोस्तों आपका समय बहुत कीमती है, ये हम बहुत अच्छे से समझते हैं। चलिए friends, fourth important current affairs की ओर बढ़ते हैं। किस रेलवे स्टेशन को एकता नगर रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा? तो देखिए हाल ही में केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। दोस्तों ये कहां पर है फ्रेंड्स? तो देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये गुजरात में है। गुजरात के स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के पास है स्टेशन और इसका नाम बदलने की मंजूरी रेल मंत्रालय ने दी है। दोस्तों यहाँ पर रेल मंत्रालय की बात आई है तो भारत के वर्तमान रेल मिनिस्टर कौन है? तो ये है अश्विनी वैष्णव। दोस्तों यहाँ पे गुजरात की बात आई है तो गुजरात के प्रेसिडेंट सीएम कौन है? भूपेंद्र रजनीकांत पटेल। दोस्तों अब केवड़िया स्टेशन को क्या कहा जाएगा? एकता नगर रेलवे स्टेशन के नाम से जाना जाएगा। दोस्तों एकता दिवस, यूनिटी डे हर साल कब मनाया जाता है? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को मनाया जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की याद में। दोस्तों इकतीस अक्टूबर को हम यूनिटी डे मनाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये बड़ोदरा डिवीजन के अंतर्गत आता है यह स्टेशन। दोस्तों यहाँ पर स्टेशन की बात आ रही है तो मैं आपको हाल ही में बदले गए रेलवे स्टेशन के नाम के बारे में बताने वाला हूँ। सबसे पहले मैं बात करूंगा चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन, तो इसका नाम बदलकर MG Ramachandran central railway station कर दिया गया है। देखिए नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हावड़ा कालका मेल ट्रेन, इसका नाम हो गया नेताजी एक्सप्रेस। प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन का नाम सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन कर दिया गया है। हुबली रेलवे स्टेशन कहां पर? ये कर्नाटक में है, इसका नाम हो गया है श्री सिद्धारूढ़ स्वामी जी रेलवे स्टेशन। चलिए नेक्स्ट है मांडू अडी रेलवे स्टेशन, यूपी में है, इसका नाम हो गया है बनारस रेलवे स्टेशन। मियाँ का बड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ पर है? ये जोधपुर में है, इसका नाम हो गया महेश नगर रेलवे स्टेशन। अगला फ्रेंड्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हाल ही में हबीबगंज रेलवे स्टेशन जो कहाँ पर है? भोपाल में है, इसका नाम हो गया है Rani Kamlapati railway station. Patal Pani railway station जो कि एमपी में है, इसका नाम हो गया है टांट्या मामा रेलवे स्टेशन।
आखिरी है फ्रेंड्स फैजाबाद रेलवे जंक्शन, इसका नाम हो गया फ्रेंड्स अयोध्या कैंट। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। ऑस्ट्रेलियाई वाइन, क्या नाम है इस ब्रांड का? जैकब्स क्रीक नाम है। तो जैकब्स क्रीक के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, मिताली राज को ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। दोस्तों मिताली राज कौन है? ये पद्मश्री पुरस्कार विजेता हैं मिताली राज और भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान हैं। इन्हें हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई वाइन ब्रांड जैकब्स क्रीक का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। दोस्तों मिताली राज के बारे में आइए जान लेते हैं इनके क्या-क्या अचीवमेंट्स हैं। देखिए इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे अधिक रन बनाने वाली खिलाड़ी हैं और क्रिकेट में 7000 एक दिवसीय रन बनाने वाली एकमात्र महिला हैं। दोस्तों यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर्स की बात आ रही है तो मैं आपको प्रमुख ब्रांड एम्बेसडर्स के बारे में बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स माई इलेवन सर्कल, तो मोहम्मद सिराज इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। महाराष्ट्र कोविड वैक्सीन, तो महाराष्ट्र कोविड वैक्सीन के ब्रांड एम्बेसडर सलमान खान हैं। नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन, तो ये है रणवीर सिंह। वंडर शेफ की ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया है? कृति सेनन को बनाया गया है। Uttar Pradesh one district one product का ब्रांड एम्बेसडर कंगना रनौत को बनाया गया है। देश के मेंटर कार्यक्रम, इनको ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया है? सोनू सूद, ये दिल्ली में चलाया जा रहा है। टाटा लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर हाल ही में नीरज चोपड़ा जी को बनाया गया था। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में किसके द्वारा मिशन अमानत को लॉन्च किया गया है? तो देखिए भारतीय रेलवे के द्वारा इस मिशन को लॉन्च किया गया है। देखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या है फ्रेंड्स? जो भी यात्री, जो भी पैसेंजर हैं जिनके सामान खो जाते हैं, तो यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए इस नई पहल को शुरू किया गया है। दोस्तों इस नई पहल को आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा शुरू किया गया है। इस पहल के तहत फ्रेंड्स क्या होगा, जो रेलवे सुरक्षा बल होगा पश्चिमी जोनल रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट पर सामान गुम होने की जानकारी अपलोड करेगा। दोस्तों यहाँ पे आरपीएफ की बात आई है तो आइए मैं आपको सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स देता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया, आरपीएफ का फुल फॉर्म होता है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। इसे रेलवे सुरक्षा बल अधिनियम उन्नीस के तहत स्थापित किया गया। देखिए फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि आरपीएफ का कार्य क्या है, क्यों इसको स्थापित किया गया है। तो देखिए, ये रेलवे संपत्ति की सुरक्षा, रेलवे संपत्ति की सिक्योरिटी और यात्रियों की सुरक्षा को सुनिश्चित करता है। यही इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इनके पास तलाशी लेने, गिरफ्तार करने, जांच करने और मुकदमा चलाने की शक्ति है। दोस्तों बात करें आरपीएफ में महिलाओं का प्रतिशत भारत के सभी केंद्रीय अर्धसैनिक बलों में सबसे अधिक है।
दोस्तों वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल कौन है, इनका क्या नाम है? तो इनका नाम है संजय चांदर। देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों के लिए एक नया सरप्राइज लेके आया हूं। मैं ईयरली करंट अफेयर 2021 का बूस्टर लेके आया हूं। दोस्तों मैं 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन भी कराऊंगा आपके लिए। तो पहला प्रश्न है, अखिल भारतीय शतरंज महासंघ AICF का प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? तो डॉक्टर संजय कपूर जी को बनाया गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, देश का सबसे ऊंचा मौसम विज्ञान केंद्र कंट्रीज हाईएस्ट मेट्रोलॉजिकल किस केंद्र शासित प्रदेश में शुरू हुआ है? लद्दाख में इसकी शुरुआत हुई है। गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस देश की आर्म्ड फोर्स ने हिस्सा लिया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो बांग्लादेश की टुकड़ी ने हिस्सा लिया था। दुर्लभ धातु वेनेडियम भारत में पहली बार किस राज्य में पाया गया? तो इसकी खोज अरुणाचल प्रदेश में की गई थी। देखिए फ्रेंड, नेक्स्ट है, देश के पहले फायर पार्क का 5 जनवरी 2021 को उद्घाटन किया गया, ये किस राज्य में है? तो ये उड़ीसा राज्य में है। एक स्कूल एक आईएएस योजना किस राज्य के राज्यपाल ने शुरू की है? तो केरल ने इसकी शुरुआत की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस मंदिर के ट्रस्ट का प्रेसिडेंट चुना गया है? तो इन्हें सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट का प्रेसिडेंट चुना गया है। Air defence missile Akash NG का परीक्षण किस संगठन ने किया है? तो इसका डीआरडीओ ने परीक्षण किया है। Ninth important yearly current affair रहा, दसवीं राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप किसने जीती है? तो इसे आईटीबीपी ने जीता है। केंद्र सरकार ने कालका मेल ट्रेन का नाम किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर करने की घोषणा की है? तो देखिए मैंने आपको बताया था, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पर करने की घोषणा की है। जेल पर्यटन पहल की शुरुआत किस राज्य ने की है? तो महाराष्ट्र में इसकी शुरुआत की है। आखिरी प्रश्न है, इटली के नए प्रधानमंत्री कौन होंगे? तो यह है इटली के नए प्रधानमंत्री कौन है? मारियो द्राघी हैं। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। हाल ही में कौन BWF junior ranking के अंडर 19 बालिका एकल वर्ग में दुनिया की नंबर वन खिलाड़ी बन गई हैं? तो इनका क्या नाम है दोस्तों? इनका नाम है तस्मीन मीर। दोस्तों भारत की युवा बैडमिंटन खिलाड़ी 16 साल की हैं तस्मीन मीर। यह BWF junior ranking के अंडर 19 बालिका एकल वर्ग में दुनिया की नंबर वन खिलाड़ी बन गई हैं। दोस्तों तस्मीन मीर फिलहाल असम के बैडमिंटन एकेडमी में ट्रेनिंग ले रही हैं। दोस्तों तस्मीन मीर से पहले तेलंगाना की क्या नाम है इनका? सामिया इमाद फारूकी, ये वर्ल्ड रैंकिंग में दूसरे स्थान पर पहुंची थी, लेकिन फ्रेंड्स तस्मीन मीर पहले नंबर पर पहुंच गई हैं। एट्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा फ्रेंड्स, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। हाल ही में डेनियल ओर्टेगा को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? तो देखिए निकारागुआ के राष्ट्रपति के रूप में इन्हें चुना गया है।
दोस्तों निकारागुआ के राष्ट्रपति कौन होंगे? डेनियल ओर्टेगा। ये लगातार चौथे कार्यकाल के लिए पद की शपथ लेंगे। दोस्तों बात करें वहीं पे रोसारियो मोरिलो, ये उपराष्ट्रपति के रूप में अपने दूसरे कार्यकाल की शपथ लेंगे। दोस्तों आप सोच रहे होंगे निकारागुआ है कहाँ पे, तो देखिए ये कहाँ पर है? नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में देश है। मध्य अमेरिका के सबसे बड़ा देश है फ्रेंड्स। इसकी कैपिटल है मानागुआ। देखिए फ्रेंड्स, इस देश के पश्चिम में प्रशांत महासागर है, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी ने कमेंट किया था कि भारत में परमाणु ऊर्जा स्टेशनों की सूची के बारे में मैं आपको बताऊं, तो दोस्तों जी हाँ, ये हाजिर आपके सामने। तो सबसे पहले हम तारापुर के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर ये? महाराष्ट्र में है। रावत भाटा कहाँ पे है फ्रेंड्स? ये राजस्थान में, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। कुडनकुलम कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो तमिलनाडु में ये है। कैगा की बात करें फ्रेंड्स, ये कर्नाटक में है, याद रहेगा आपको। चलिए अगला फ्रेंड्स, काकरापार, ये कहाँ पर है फ्रेंड्स? गुजरात में है। कलपक्कम की बात करें तो ये भी कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। नरोरा कहाँ पे है फ्रेंड्स? ये यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है। देखिए friends, ninth important current affair आपके सामने रहा। अमेरिकी राष्ट्रपति, क्या नाम है इनका? जो बाइडेन नाम है। इन्होंने किस देश में अमेरिकी राजदूत के रूप में एरिक गारसेटी को नियुक्त किया है? तो देखिए इन्हें भारत में नियुक्त किया गया है। किन्हें नियुक्त किया गया है? एरिक गारसेटी को राजदूत के रूप में। दोस्तों एरिक गारसेटी की बात करें तो ये लॉस एंजलिस के मेयर हैं एरिक गारसेटी। ये भारत में अमेरिका के नेक्स्ट राजदूत के रूप में नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों इसकी अप्रूवल अमेरिकी संसद की अपर हाउस सीनेट ने मंजूरी दी है। दोस्तों ये किनका स्थान लेंगे? केनेथ जस्टर का ये स्थान लेंगे। दोस्तों आप सोच रहे होंगे कि भारत का राजदूत अमेरिका में कौन है, तो देखिए मैं आपको बता देता हूं, भारत के अमेरिका में राजदूत हैं तरनजीत सिंह संधू। देखिए फ्रेंड्स, यहां पर यूएसए की बात आई है तो मैं आपको यूएसए के बारे में इंपॉर्टेंट डिटेल्स को शेयर करने वाला हूं। तो देखिए मैप में ये नॉर्थ अमेरिका में स्थित एक देश है, इसके ऊपर कनाडा है, नीचे आप मैक्सिको को देख सकते हैं। तो ये नॉर्थ अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में स्थित है। यहाँ पर 50 स्टेट्स हैं, 50 राज्य हैं। देखिए फ्रेंड्स, बात करें यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका की तो उसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी। वर्तमान में प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडेन है। यहाँ पर आप इमेज में भी देख सकते हैं। वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस हैं। देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर रहा। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के किस क्रिकेट खिलाड़ी ने खेल के सभी फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? तो देखिए इनका क्या नाम है? इनका नाम है क्रिस मॉरिस। देखिए इन्होंने डेब्यू 2012 में किया था। दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाड़ी हैं। इन्होंने 4 टेस्ट, 42 वनडे और 23 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं। दोस्तों आईपीएल 2021 में राजस्थान रॉयल्स ने मॉरिस को 16.25 करोड़ रुपए में खरीदा था। दोस्तों, हाल ही में मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, साउथ अफ्रीका के क्विंटन डी कॉक ने भी टेस्ट से संन्यास लिया है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको best comments of the day पे लेके चलता हूं। बहुत सारे लोगों ने अपने वैल्यूएबल फीडबैक हम तक पहुंचाए हैं and thank you for your valuable feedback. दोस्तों, यहाँ पे नाम मैं लूंगा अनिल मीना जी का, आशीष किरोरीवाल जी का, सूरज कुमार जी का और राहुल शर्मा जी का। Thank you for your valuable feedback. दोस्तों, यह क्लास आपकी है, आपकी भी जिम्मेदारी है इसे बेस्ट बनाने की, इंडिया की बेस्ट क्लास बनाने की। तो दोस्तों, थोड़ा एफर्ट आप भी कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और आप अपना फीडबैक जरूर दीजिए ताकि हम और अच्छा कैसे कर सकते हैं, क्योंकि यह क्लास आपकी है। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने वाला हूँ 14 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर से रिलेटेड, जो भी आपने अब तक पढ़ा है। देखिए, पहला प्रश्न है, तारापुर परमाणु संयंत्र किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चन नंबर टू, तस्मीन मीर का संबंध किस खेल से है? क्वेश्चन नंबर थ्री, रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ के वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है? क्वेश्चन नंबर फोर, इसरो की स्थापना कब की गई थी? क्वेश्चन नंबर फाइव, असम के प्रेजेंट सीएम कौन है? देखिए फ्रेंड्स, इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे करने हैं। दोस्तों, ये जो करंट अफेयर है ये ना केवल आपके एग्जाम को निकालने में मददगार होगा, बल्कि आसपास जो भी चीज़ें आपके सामने हो रही हैं, जो आसपास चीज़ें घटित हो रही हैं दुनिया में या इंडिया में, तो आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिलेगी, आपकी पर्सनालिटी डेवलप होगी, एक पर्सनालिटी इवॉल्व होके आएगी। तो आप अपने फैमिली मेम्बर्स को भी आप शेयर कर सकते हैं, चाहे वो मदर हो चाहे वो फादर हो। ज़रूरी नहीं है कि वो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करता हो। इससे आपके सोचने और समझने की शक्ति विकसित होगी। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं 13 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कराने वाला हूं। तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आईपीएल 2022 का टाइटल स्पॉन्सर कौन बना है? तो देखिए, टाटा समूह बना है, मैंने कल ही आपको पढ़ाया था। हाल ही में seventy ninth golden globe awards 2022 की घोषणा की गई, इसमें बेस्ट एक्टर इन ड्रामा का खिताब किसे दिया गया? तो विल स्मिथ को यह अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, हाल ही में नेशनल यूथ डे कब मनाया गया? हर साल 12 जनवरी को नेशनल यूथ डे मनाया जाता है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है पियरे ओलिवियर गोरिचंस। देखिए friends, sixth important revision question है, हाल ही में हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2022 की पहली तिमाही के अनुसार भारत का प्लेस कौन सा है? तो भारत इसमें 83 प्लेस पे है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जापान पहले नंबर पे है। हाल ही में किस देश में पहली बार सुअर के हृदय का प्रत्यारोपण मानव में किया गया है? तो पहली बार यह प्रयास अमेरिका में किया गया है।
हाल ही में किस देश के लूनर लैंडर ने चंद्रमा पर पानी का पहला ऑन साइट सबूत खोजा है? तो चीन में इसे खोजा गया है। चलिए अगली बात करेंगे। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 11 नए मेडिकल कॉलेज और केंद्रीय शास्त्रीय तमिल संस्थान के नए परिसर का उद्घाटन किया है? तो तमिलनाडु में इसका उद्घाटन किया गया है। अली खान स्माइलो हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नॉमिनेट किए गए हैं? तो ये कजाकिस्तान के प्रधानमंत्री बनाए गए। यूनेस्को ने भारतीय धरोहरों का विवरण किस भाषा में छापने की अनुमति सहमति दी है? तो देखिए हिंदी भाषा में इसे छापने की सहमति दी है। दोस्तों ये थे 13 जनवरी के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 14 जनवरी 2022 के करंट अफेयर्स को भी पढ़ लिया है। आशा करता हूं कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। फॉलो कीजिए crazygktrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Keep liking, keep sharing your favourite channel crazy GkTrick। दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे हैं, and don't forget to press the bell icon button. Thank you friends.